जहीं दोस्तों क्या हाल है जो यहेंal पाल भाइ सैंसंग गैलेक्सी जी फ्लिप फॉर और रिसेंटलीस मैंने आपको वीडियो दिया था गैलेक्सी जी फोल्ड-4 की वारी कन फ्ूल्ड-3 पहले से मेरे पास खुद का डिवाइज है वो तो मैंने एक प्रैक्टिकल से वीडिय वर्सिस पॉर में का डिफरेंस है चेक आउट जरू करना चैनल पर अब फ्लिप थ्री तो नहीं है मेरे पास लेकिन भाई हाँ फ्लिप फॉर के अंदर क्या क्या दे रखा कैसे दे रखा वो सारा शेर करूंगा इस वीडियो के अंदर क्या इंप्रूव्मेंट है बस साइड फ्लिप फॉर वेट में हलका सा कम किया गया पहले से 3187 ग्राम का था यह 183 ग्राम का यहां पर बेसिकली अगर आप देखेंगे जस्ट लाइक फॉल्ड फ्लिप भी यहां पर इस बार क्या थोड़ा बोक्सी शेप में दिखेगा आपको हलका सा जो साइड है साथ में जो य इसमें भी आपको जो बैजल से न साइड से वह पहले से थोड़े कम किये गए है और प्रैक्टिकली अगर आप देखोगे तो यह फोन क्या होगा पहले से ज्यादा मतलब एक स्टरडी सा और थोड़ा सा बेटर फील कराता है इन है एक्सपीरियंस में और यह फ्लिप है न फीजीकल स्केनर लेकर आते हैं तो यहां मिलता है लेकिन वोल्यूम अप यहां ऊपर होता है सबहuna इसी होन सा ओथ भर नीचे दौन होता है यानि कि इधर वाला बोल्यूम आप है लेकितन जैसे मैं क्लोज करता हूं अब automatic क्योंकि यहां बाहर भी display है ना अब है display करता हूँ लेकिन देखो ऐसे में softer काम करता हूँ करता हो रिवर्स हो गया यहां से डाउन होने लगया volume और उपर वाले से high होने लग जा जैसे इसको खोलते हो यह देखो इससे low होने लग जाता है जैसे इसको बंद करते हो इसस गोरिला ग्रास विक्टस प्लस और यह मैटल फ्रेम अगर मेरी बात करें तो बहुत ब्लैक यह दूसरे ओप्शिन आने वाले वह ज्यादा बैतर लगेगा कलर अपने प्रसंट पर होता है वैसे अलाउंसमार में देखा था कलर में बैस्पोग एडिशन भी आता जिसमें अपनी जैसे ब्राइटनेस कम लग रही है तो यहां से ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हैं नोडिफिकेशन पैनल होगारा फ्लेश लाइट होन करता हो ना तो डाइक मेरे आखों में ना पड़े इसलिए इसको कहते है वह एक स्टेप एक्स्टा फोलो करो ताकि यह कर सकते हो वैसे मुझे सब ज़्यादा प्रेक्टिकल फीचर तो इसके पता है क्या लगता है डिपस की वीडियो मैंने का दा लो में चैमरा ज्यादा बेटर क्वालिटी देता है कोई भी फोन हो बट इसमें पीछे क्या चल रहा है वो चीज बिल्कुल यहां पर दिखाई देता है यह वड़ा यूसफुल लगता है मुझे परस्नली और अगर किसी के पास फ्लिप 3 होगा कॉमेंट करके बता रहा विकोज लास्ट टाइम मैंने जहां तक मुझे याद है लास्ट टाइम यह कवर स्क्रीन है ना इसके उपर एक कमी लग रहे थी मुझे पावर बट स्क्रीन का यूस कहां कर सकते हो जो बहुत जादा प्रेक्टिकल लाइफ में आपको काम आ सकता है दो चीजे मतलब वन यूवाई फीचर है यहां से आप से थोड़ा वाइड कर सकते है उसी कैमरे से बट में कैमरे का जो अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा होता है ना वो तो ज्यादे ही वाइड होता है ना तो इससे आप यहां टैप करके आप यहां से आप कितने भी लोगों की अल्ट्रा वाइड सेलफी ले सकते हैं अगर बात करें में डिस्प्लेइगी तो डिस्प्ले साइज 6.7 इंच है फूल हदी प्लस 120 हर्स स्क्रीन रिफ्रेश्ट रिफ् इस जो है अगर आप डिस्प्ले पर देखोगे तो क्रीज अभी भी है इसको आप अलग अलग अंगल पर देख सकते हो पहले से हलका सा मिनिमाइज किया गया है एंड समसंग का फोन ना तो यह वन यूवाई लेटर्स के साथ आता वन यूवाई फोर अंडोड 12 मिलने वाला और साथ में यहाँ पर जितने आपको वन यूवाई में फीचर मिलते हैं न वो सारे फीचर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे समसंग डेक्स नहीं मिलता फ्लिप फोन में बाकि सारे फ्लेक्सी फीचर मिलेंगे इसके अंदर और काफी स्मूथ हील ओता है 120 हर्स के कर जाएगा ऐसे करोगे तो यह इस mode पर चला जाता है वही सारे option यहां से आपको notification panel का option मिलता है यहां से screenshot ले सकते हैं और साथ में यहां से इसका brightness control कर सकते हैं और उसके बाद volume control and यह mouse वाला system बन जाता है just like ऐसे ऐसे आपको use कर दो चाहो तो setting में इस option को off भी कर सकते हो आपकी मर्जी है तो flex panel में जाके तो यहां से Twitter off कर दो अभी क्या होगा अब यह flex mode में नहीं जाएगा और Insta को भी थोड़ा लग लग कस्टमाइं की है तो जैसे इसको करते हैं देखो यह सारे option यहां तोड़ा इसी जाता है story लगाने के लिए और ऐसे करके story भी शूट कर सकते है रिल वाजी वगएरा का time चल रहा ना तो कुछ इस तरीके से बाकी मैंने वाइस के अंदर कुछ टेस्ट वगएरा भी किये थे जैसे snapdragon 8 plus Gen1 मिलेगा 16 5G band और 8 plus Gen1 जो है वह ज्यादा capable प्रोसेसर है इसका score लेकिन थोड़ा कम आता है फोल्ड से और थ्रोटल टेस्ट में अगर आप देखो तो ग्राफ डाउन जाता है लेकिन जिप score जो है वह काफी अच्छे कासे हाई आ है मैंने इसको लोंग टेस्ट नहीं किया भी बट इनिशली में जैसे मैं कुछ चीज़े टेस्ट कर सकता था तो वहाँ पर क्या हुआ कि फोन का पफोर्मेंस अच्छा है और snapdragon 8888 या फिर एट जैन वन से बैटर थर्मल कंट्रोल के साथ आता है स्नैपड्रेगन एट प्लेस जैन वन तो फोल्ड मैं यूज करना उसमें तो टेंप्रेचर बहुत कम देखने को मिलता है लेकिन इसके अंदर मैंने नोटिस किया हलका सा यहां जाना देखने को मिलता है अभी भी मैं इसको ओवरीट तो नहीं कहूंगा तो यह रीजन है यह ग्राफ ऐसा आता है बड़ जो परफॉमेंस कोर है यह देखो अच्छा खासा आ रहे है तो दो तरीके सा ड्वांटेज मिलेगा पहला तो यह इसके अंदर बैटरी बढ़ा दिया गया अभी है इसके अंदर 3700 बैटरी और इस बार चार्जर सपोर्ट करेगा यह 25 वोट का आपको डेफिनेटली खुद खरीदना पड़ेगा और सेकिंड यहाँ पर स्नैपड्राइगन एट प्लस जैन वन की वजह से बैटरी बैकप और बैटर होगा और मैंने थोड़ा नोटिस भी किया बैटरी बैकप इसका बैटर हुगा है यह ऐसे बारा मिनट से कॉंटिनेश वीडियो शूट हो रही है और इसके बाद अगर मैं गैलरी में देखा हूं आप जाके मैं वीडियो रोग रहा हूं मुझे बैटरी चेक करना था 87 परसेंट था 71 परसेंट हुआ लेकिन इस 71 परसेंट में अगर हम लोग गैलरी में जाया देखो कितनी फोटोस क्लिक करिए फिर यह चोटी चोटी वीडियो आप देखेंगे 38 सेकेंड 48 सेकेंड 25 57 फिर देखो आप का भी साथी वीडियो यहां से सुरू हो जाते सेंपल बाकी नाइट सेंपल है सेवंटीन परसेंट भाई यहां आउट्डोर में वीडियो शूट हो ही मेरा हाल देख सकते हो आप गरमी में डिस्पली की बैटनेस फुल है और यहां पर कितने सारे वीडियो मैंने दिखाया फोटो क्लिक किया गया सेवंटीन परसेंट इस नोट बैड अचली बैटरी बैकप यहां पर डेफिनेटली इंप्रूवड है और देटो डेलाइप मुझे टेस्ट करने के लिए थोड़ टाइम तो चाहिए बट मैं इनिशली जो कर सकता था वह सारा मैं यहां पर दिखा रहा हूँ कैमरे मौक्शन मिलता हाला कि कौन मतलब प्रंट कैमरे से क्यों ही लेना अगर फिलिप में मैं अपने आपको पीछे देख सकता हो तो वीडियो स्टेबल आती है बाकि आप इससे तो अलग तरीके से वीडियो शूट करी सकते हैं आप फोन को ऐसे रखके पोर्टेट वीडि में भी पोर्टेडल छाडर में चेंच कापीए पोर्टेअफ मेन देखने चाहर रहे है और आप कैमरे को किसी अच्छे खासे पोन के सपीर कर सकते हो हां एक अपनी जगा स्पेशली की लिए आते हैं बाकि यह वाला फॉन भी आपका व्यर्लेस चारजिंग के मतलब water resistant है dust resistance नहीं वैसे साथ में इसके साथ silicon cover भी आया था with strap अगर इसको आप देखोगे यह से दो पार्ट में आता है से नीचे लग जाता है यहां से और यह ऐसे ऊपर भी लग जाता है और यह strap दे रखा तो फोन आप ऐसे यूज का सकता है यह से मतलब गिरने वगार से बचाने करें लेकिन फोन थोड़ा थीक हो जाएगा तो यह था फ्लिप 4 छोड़ी छोड़ी चेंजिस भी बताए मैंने और जो पहली बार देख रहा होगा वीडियो अगर जिसने फ्लिप 3 नहीं द पन्ताव मैं जाँ प्रापसे अगली वीडियो